दोस्तों, अगर आपके आधार कार्ड आपकी यूनियन बैंक खाते के साथ लिंक करना चाहते हैं तो आप सिर्फ दो मिनट के अंदर आप अपने बैंक अकाउंट के साथ आधार कार्ड को लिंक कर सकते हैं, वो भी ऑनलाइन। इसके लिए आपको ब्रांच विजिट करने की जरूरत नहीं है। कई सारे ऐसे बैंक है जो आधार कार्ड के साथ बैंक अकाउंट लिंक करने का ऑनलाइन प्रोसेस शुरू कर दिए हैं, यानी आप घर बैठे ही आधार कार्ड के साथ बैंक अकाउंट को लिंक कर सकते हैं, आपको बार बार बैंक जाने की जरूरत नहीं है। तो अगर आप यूनियन बैंक अकाउंट के साथ आधार कार्ड को कैसे ऑनलाइन लिंक किया जाता है इसका कंप्लीट प्रोसेस जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को आप कंप्लीट देखिएगा और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं।
तो इसके लिए आपको गूगल को ओपन करना है और यहाँ पे सबसे पहले आपको ये चेक कर लेना है क्या आपके बैंक अकाउंट के साथ पहले से ही आधार कार्ड लिंक है या नहीं है। अगर लिंक है तो आपको लिंक कराने की ज़रूरत नहीं है और अगर लिंक नहीं है तो आपको लिंक कैसे करना है आगे इस वीडियो में हम आपको पूरा प्रोसेस बताने वाले हैं। तो बैंक अकाउंट के साथ आधार कार्ड लिंक है या नहीं है इसको चेक करने के लिए सबसे पहले यहाँ पे आपको सर्च करना है माई आधार और इसके बाद पहले वाले लिंक पर आपको क्लिक करना है तो माई आधार का पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपको सिंपली लॉगिन के ऑप्शन में क्लिक करना है और इसके बाद यहाँ पे आपका आधार नंबर एंटर करना है और इस कैप्चा को आपको यहाँ पे फिल करना है और इसके बाद सिंपली सेंड ओ टी पी के ऑप्शन में क्लिक करना है। तो आपके आधार कार्ड के साथ रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक ओ टी पी सेंड किया जाएगा, उस ओ टी पी को आपको यहाँ पे फिल करना है। तो हमारे मोबाइल पर ओ टी पी आ चुके हैं, हम इसको यहाँ पे फिल करेंगे और ओ टी पी फिल करने के बाद सिंपली लॉगिन के ऑप्शन में क्लिक करना है। और जैसे ही आप लॉगिन के ऑप्शन में क्लिक करेंगे आप माय आधार पेज पर सक्सेसफुली लॉगिन हो जाएंगे, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। और यहाँ पे काफ़ी सारे ऑप्शंस यहाँ पे दिए गए हैं। आप नीचे की तरफ आएंगे तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शंस देखने को मिलेंगे बैंक सीडिंग स्टेटस, आपको सिंपली इस पर क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं आपके आधार कार्ड के साथ कौन सा बैंक अकाउंट लिंक है। जैसे कि सबसे ऊपर यहाँ पे दिए गए हैं congratulations your Aadhaar bank mapping has been done और यहाँ पे ऊपर आधार नंबर दिए गए हैं, यानी आधार नंबर का लास्ट फोर डिजिट यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएंगे। और नीचे आपका बैंक, कौन सा बैंक आधार कार्ड के साथ लिंक है, नीचे यहाँ पे उस बैंक का नाम यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएंगे। इसके बाद आपका बैंक जो है वो एक्टिव है या फिर डीएक्टिव है, वो यहाँ पे इसका स्टेटस में आपको देखने को मिल जाएंगे, यानी बैंक सीडिंग स्टेटस में ये आपको देखने को मिल जाएंगे। और जो बैंक आपके आधार कार्ड के साथ लिंक है वो कितने तारीख को लिंक हुआ है यहाँ पे आपको वो डेट भी आपको देखने को मिल जाएंगे। तो यहाँ पे अगर आपका यूनियन बैंक का खाता लिंक है तो आपको लिंक कराने की ज़रूरत नहीं है। और अगर आपके बैंक सीडिंग स्टेटस में इनएक्टिव बता रहा है या फिर यहाँ पे कुछ नहीं बता रहा है तो आपको क्या करना है, सिंपली आपके बैंक अकाउंट के साथ आधार कार्ड को लिंक कर लेना है। तो चलिए अब आपको बताएंगे कि यूनियन बैंक के साथ आधार कार्ड को कैसे ऑनलाइन लिंक किया जाता है। तो इसके लिए आपको क्या करना है, सिंपली यहाँ से बैक चले जाना है, दोबारा आपको गूगल को ओपन करना है और यहाँ पे आपको सर्च करना है यूनियन बैंक।
और सर्च करने के बाद पहले वाले लिंक पर आपको क्लिक कर लेना है। तो आपके सामने नेक्स्ट इंटरफेस कुछ इस प्रकार से ओपन हो जाएगा, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो आपको क्या करना है, सिंपली यहाँ पे ऊपर यहाँ पे थ्री लाइन आपको देखने को मिलेंगे, आपको सिंपली थ्री लाइन के ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद थोड़ा स्क्रॉल करके नीचे की तरफ आना है और यहाँ पे आपको एक ऑप्शंस देखने को मिलेंगे अप्लाई ऑनलाइन, आपको सिंपली इस पर क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद थोड़ा स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद नीचे आएंगे तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शंस देखने को मिलेंगे लिंक your Aadhaar number, आपको सिंपली इस पर क्लिक कर देना है। और इसके बाद आपके सामने इस प्रकार का एक पेज शो हो जाएगा, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। और यहाँ पे सबसे ऊपर यहाँ पे लिखा हुआ है यूनियन बैंक अकाउंट डिटेल्स, यानी यहाँ पे आपका यूनियन बैंक अकाउंट का डिटेल्स फिल करना है। इसके बाद नीचे आधार डिटेल्स फिल करना है और इसके बाद नीचे कॉन्टैक्ट डिटेल्स फिल करना है। तो सबसे पहले बैंक डिटेल्स फिल करना है। बैंक डिटेल्स में यूनियन बैंक का जो पंद्रह डिजिट अकाउंट नंबर है वो यहाँ पे आपको फिल करना है। यहाँ पे पांच बॉक्स दिए गए हैं, हर एक बॉक्स में आपको तीन तीन नंबर यहाँ पे फिल करना है। इसके बाद नीचे आपको दोबारा यूनियन बैंक अकाउंट का पंद्रह डिजिट नंबर इन पांच बॉक्सों में आपको फिल करना है। इसके बाद नीचे बैंक अकाउंट में जो नाम है वो नाम नीचे आपको फिल करना है। नीचे आधार डिटेल्स में आधार कार्ड का जो बारह डिजिट नंबर है वो बारह डिजिट नंबर इन चार बॉक्सों में आपको फिल करना है, ठीक है। और नीचे आपको दोबारा री एंटर करना है आधार कार्ड का बारह डिजिट नंबर इन चार बॉक्सों में नीचे री एंटर करना है, यानी दोबारा फिल करना है। और इसके बाद आधार कार्ड में जो नाम है वो नाम यहाँ पे आपको फिल कर देना है, ठीक है। और नाम फिल करने के बाद इसके बाद नीचे आएंगे तो यहाँ पे कॉन्टैक्ट डिटेल्स में आपको सबसे पहले मोबाइल नंबर फिल करना है। मोबाइल नंबर वही फिल करेंगे जो आपके आधार कार्ड के साथ और बैंक अकाउंट के साथ लिंक है, वही मोबाइल नंबर यहाँ पे आपको फिल करना है। और इसके बाद नीचे आपको ईमेल आईडी फिल कर देना है। और सारे फिल करने के बाद आपको सिंपली क्या करना है, सबमिट के ऑप्शन में क्लिक कर देना है। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने सारे फिल कर दिए हैं। और सारे फिल करने के बाद आपको करना क्या है, सिंपली सबमिट के ऑप्शन में क्लिक करना है। और जैसे ही आप सबमिट के ऑप्शन में क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक ओ टी पी आएगा, उस ओ टी पी को फिल करके आपको दोबारा सबमिट करना होगा। और इसके बाद चौबीस घंटे के अंदर अंदर आपके यूनियन बैंक अकाउंट के साथ आधार कार्ड को लिंक कर दिया जाएगा। तो I hope कि वीडियो आपको पसंद आए होंगे। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।